आज हम लोग पढ़ेंगे कहानी लेखन तो किसी भी साहिती के दो रूप होते हैं गद और पद हना तो उसी तर चाहें वो अंग्रेजी हो संस्क्रीत हो या फिर हिंदी हो तो उसी तरह हिंदी साहिती के भी दो रूप होते हैं गद और पद तो हिंदी साहिती का जो गद रूप है वो नाटक उपन्यास कहानी संस्मरण निबंध और पत्र भी इसी में आते हैं यह सब जो है कहानी के गद्ध विधा के रूप हैं तो कहानी के गद्ध विधा के जितने भी रूप है उसमें कहान हिंदी साहिति की जो गद्ध विधा है उसमें कहानी का महतोपूर स्थान है तो कहानी जब हम पढ़ते हैं या फिर हमको पता चलता है कि हमको कहानी सुनाया जाएगा तो हम बहुत उत्साइत होते हैं उसको सुनने के लिए या फिर पढ़ना होता है तो पढ़ने के लिए कैसी कहानी होगी है तो कहानी पढ़ना और सुनना सबको अच्छा लगता है तो कहानी जो लेखन होती है वो एक कला है कहानी लेखन एक कला है इससे क्या पता चलता है कि व्यक्ति के किस तरह से वह अभी व्यक्ति छमता पता चलता है जो लेखक होता है कहानी लेखक होता है उससे उ प्रेशन इनियता का तथा भासा ग्यान का कोई भी व्यक्ति जब कहानी सुनाता है या फिर लिखता है तो सबसे पहले उसे उस भासा का ग्यान होना चाहिए यदि आप इंग्लिश में सुना रहे हो या लिख रहे हो इंग्लिश भासा का ग्यान होना चाहिए हिंदी में सुना अभिव्यक्ति छम्ता का कि जैसे किसी भी चीज को आप कितने अच्छे तरीके से लोगों के सामने प्रस्तूत करते हो अभिव्यक्ति छम्ता कल्पना सक्ति तथा संप्रेशन यता मतलब कि कैसे मतलब कितने अच्छे से आप अपनी बात को दूसरों के सामने पहुंचा रहे ह तो कहानी लेखन एक कला है इससे मतलब सुमप्रेशण यता अभिव्यक्ति छमंत तफैंट alpna शक्ति तथा भाल constग्नद का पता चलता है तो जब भी आप एक्जाम में आपके इस तरह से कहानी लेखन पूछे जाते हैं, तो एक्जाम में जो भी कहानी लेखन पूछे जाते हैं, वो चार प्रकार से पूछे जा सकते हैं, जैसे आपको कोई सिर्षक दे दिया जाएगा, उस सिर्षक के अधार पे आपको कहानी कि और चौथा है कि आधा कहानी लिख दी गई होती है और आधा उसको complete करना होता है आपको तो अध्यूरी कहानी को complete करना होता है तो इस तरह चार तरीके से आपको एक्जाम में प्रशन कहानी लेखन आ सकता है पूछने के लिए तो जब भी हम कहानी लिखते हैं तो उसे हमको निम्निखित बातों का ध्यान रखना चाहिए जैसे कि जब हम कहानी लिखते हैं तो वह भूत काल में होनी चाहिए प्रजेंट में हम नहीं लिखते हो बात पहले ह को चुकी रहती है तो कहानी लिखते समय हमें ध्यान दखना होता है कि हम उसे भूत काल में लिखे और कहानी जब हम लिखते हैं तो उसका प्राराम और आंत जो होता है वो रोचक होना चाहिए लोगों को सुनने में अच्छा लगना चाहिए और जब भी हम कहानी लिखें तो उसमें सरल भासा का प्रियोग करें ऐसी लोग आसानी से समझ जाए हना और मौलिखता हो नी चाहिए कहानी में जो भी कहानी लिखो तो लगे लोगों को कि नइसाच्ची है मौलीकता में इंटते हैं सच्ची हैं तो इस तरह से जब भी हम फूने वाला है तो होने वाला है उनके मन में मतलब जाग रुकता हो कि इसके आगे का हम सुने कि क्या होने वाला इसके आगे हैं और जब भी हम कहानी लिखें तो हमें विसेवस्तु बहुत ज्यादा उसका विस्तार नहीं करना चाहिए जिस चीज को हम बताना चाहते हैं तो उसी चीज को बताए बहुत ज्यादा उसमें हम नहीं होना चाहिए और कहानी जो होती है उससे हमें सिक्षा मिलनी चाहिए कुछ ने कुछ उसका सिच्छा उससे मिलें तो इस तरह जब भी यह सारे नियम है जब भी कहानी लिखने होते हैं तो उसको हम लिखते हैं और इसके बात कहानी जप नेखते हैं तो संधिप्ट संधृत संध्रम सिपट करोगे तो बड़ा हो जाता है तो आपके क्लास में कम से कम सी मूंढ ribbon 마음에 कहानी लिखनी होती है